यार मेरे लिए हार्ड डिस्क सही रहेगा या फिर SSD? वैसे यार दोनों में सबसे अच्छा कौन सा होता है? So hello guys, hope you all are doing well. मैं हूं हर्षवर्धन और आपने देखना शुरू कर दिया TechBureau. सो गाइस, जब हमको ना एक storage drive लेना होता है तो उसमें सिर्फ ये इंपॉर्टेंट नहीं होता कि भाई हमने जाके कॉस्टिंग निकाल लिया ड्राइव का और फिर हमने देख लिया कि भाई ड्राइव की कैपेसिटी क्या होने वाली है, मतलब 250 GB का होगा या फिर 500 GB का होगा या फिर 1 TB का होगा। मतलब कि इसके अलावा भी ना बहुत सी ऐसी चीज़ें होती है जो हमको देखनी चाहिए, जैसे कि भाई ड्राइव की परफॉर्मेंस कैसी होने वाली है, फिर उसके बाद भाई ड्राइव का पावर कंजप्शन कैसा होने वाला है, ड्राइव कितना ड्यूरेबल होने वाला है, और भी बहुत सी चीज़ें देखनी होती है, तो सब देखेंगे हम लोग। इसके अलावा ना भाई SSD और HDD, मतलब कि जो हमारा Solid state drive होता है और hard disk drive होता है, इन दोनों को कंपेयर करेंगे। इससे होगा क्या ना, इससे चीज़ें और आसानी से क्लियर हो जाएंगी हम सब के लिए। और बाद में ये भी देखेंगे कि भाई हमारे लिए कौन सा ऑप्शन सही रहेगा, हमको एक hard disk drive लेना चाहिए या फिर एक SSD लेना चाहिए। बट वीडियो में और आगे बढ़ने के पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो यार अब ना अगर आपको स्टोरेज ऑप्शन कंसीडर करना है आपके डेस्कटॉप के लिए या फिर आपके लैपटॉप के लिए, तो मेनली यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। एक तो आपको ये hard disk drive देखने को मिलती है और दूसरा आपको SSD यानी कि Solid state drive देखने को मिलती है। तो अब एक काम करते हैं ना, पहले यही बात कर लेते हैं कि भाई hard disk drive क्या होती है और Solid state drive क्या होती है और ये दोनों काम कैसे करते हैं। तो देखिए भाई, ये दोनों भी जो ड्राइव होती है ना आपकी storage drive होती हैं। अब अगर hard disk drive की वर्किंग की बात करो तो यहाँ पे ना एक डिस्क देखने को मिलती है, स्पिनिंग डिस्क, और उसके ऊपर ना आपका सारा डेटा मैग्नेटिकली स्टोर किया जाता है। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगा, ठीक है। तो देखिए आप पुराने टाइम के ना रिकॉर्डिंग प्लेयर याद कीजिए या फिर आप ग्रामोफोन याद कीजिए, वहाँ पे क्या होते थे ना, एक डिस्क गोल गोल घूमती थी और उसके ऊपर एक नीडल लगा होता था और वो नीडल की हेल्प से ना आपके सारा डेटा जो होता था ना वो डिस्क पे रीड राइट किया जाता था। सेम उसी तरह का फंडा ना यहाँ पे भी यूज किया जाता है आपके hard disk drive में। अब यहाँ पे आप देखोगे ना तो ये देखिए, ये आपका डिस्क हो जाता है और ये जो होता है ना ये नीडल का काम करता है और ये नीडल की हेल्प से ना सारा डेटा आपके ये डिस्क पे स्टोर किया जाता है। तो ये हो गया ना आपका हार्ड डिस्क की वर्किंग। अब इसके अलावा आप बात करोगे ना तो हार्ड डिस्क आपको दो कॉमन फॉर्म फैक्टर में देखने को मिलती है। एक होता है 3.5 इंच का, ये 3.5 इंच वाली है, ये आपके डेस्कटॉप वगैरह में यूज की जाती है। इसके अलावा ना एक 2.5 इंच की आती है जो ना आपके लैपटॉप वगैरह में यूज की जाती है। अब ये तो हो गया हार्ड डिस्क की बात। अब ना SSD की बात करते हैं, Solid state drive. अब यहाँ पे क्या होता है ना, यहाँ पे कोई मूविंग पार्ट वगैरह नहीं यूज किया जाता है, जैसे कि आपके हार्ड डिस्क में यूज किया जाता है वो डिस्क वगैरह, यहाँ पे वैसा कुछ भी नहीं यूज किया जाता है। यहाँ पे क्या होता है ना, यहाँ पे IC का यूज किया जाता है। IC यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट।
अब ये सर्किट को ना यहाँ पे एज ए मेमोरी यूज किया जाता है और यहाँ पे आपका सारा डेटा ना इसके अंदर लगे हुए सर्किट में स्टोर किया जाता है, जो इंटीग्रेटेड सर्किट लगे हुए होते हैं, और उसकी वजह से ना इसकी साइज काफ़ी आपको छोटी देखने को मिलती है। और वहीं आपने हार्ड डिस्क देखा, हार्ड डिस्क की साइज 3.5 इंच या फिर 2.5 इंच की देखने को मिलती है। तो ये हो गया आपका हार्ड डिस्क की वर्किंग, फिर SSD की वर्किंग। तो भाई अब सबसे इंपॉर्टेंट बात कि भाई स्पीड कहाँ सबसे ज़्यादा मिलेगी, आपके SSD में या फिर hard disk drive में। तो भाई अब मेजॉरिटी ऑफ लोगों को यहाँ पे ये पता होगा कि भाई जो SSD होता है वो अपने स्पीड के लिए ही ज़्यादा पॉपुलर है। अब अगर आप यहाँ पे ना रीड राइट स्पीड कंपेयर करोगे आपके hard disk drive की फिर Solid state drive की, तो यहाँ पे होता क्या है ना, जो Solid state drive की रीड की स्पीड है वो 10 टाइम्स फास्टर है आपके hard disk drive से, और राइट की स्पीड तो 20 टाइम्स फास्टर है आपके hard disk drive से। तो आप भाई खुद समझ सकते हो। अब इसके बाद ना मैंने एक आर्टिकल पढ़ा, वहाँ पे क्या था, वो लोगों ने ना एक 6 साल पुराने कंप्यूटर पे ना SSD डाला और फिर वो SSD के ऊपर उन्होंने विंडोज़ इंस्टॉल किया, और उसके बाद ना कंप्यूटर का जो बूट टाइम था वो हो गया 17 सेकेंड, यानी कि एवरेज वो कंप्यूटर 17 सेकेंड में बूट हो जा रहा था। और उसके पहले जब वो hard disk drive पे विंडोज़ इंस्टॉल था तो वो अप्रॉक्सीमेटली आपका 77 सेकेंड्स ले रहा था बूट होने में। तो अब आप खुद समझ सकते हो। इसके बाद उन्होंने ना GTA game डाला, जो GTA Vice City वाला गेम है ना, उन्होंने वो भी डाला। पहले तो वो hard disk drive पे था, जब hard disk drive पे था तो वो कुछ अप्रॉक्सीमेटली 133 सेकेंड्स ले रहा था, और जब उन्होंने उसको SSD पे डाल दिया तो वो 25 सेकेंड्स में ओपन हो जा रहा था। तो भाई अब आप खुद कंपेयर कर लो कि भाई स्पीड कहाँ पे ज़्यादा मिल रही है। अब इसके बाद ना ड्यूरेबिलिटी की बात करते हैं कि भाई SSD ज़्यादा ड्यूरेबल रहेगा या फिर आपका हार्ड डिस्क ज़्यादा ड्यूरेबल रहेगा। तो देखिए अब हार्ड डिस्क में क्या होता है ना, कुछ मूविंग पार्ट्स वगैरह होते हैं जैसे डिस्क वगैरह, तो वहाँ पे क्या चांसेस होते हैं कि भाई अगर हार्ड डिस्क गिर जाता है तो वहाँ पे डैमेज होने का चांस काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। और वहीं पे अगर आप Solid state drive की बात करो तो वहाँ पे ऐसा आपको कुछ मूवेबल पार्ट वगैरह देखने को नहीं मिलता, वहाँ पे आपको IC वगैरह देखने को मिलता है। तो वहाँ पे ज़्यादा चांसेस ये होते हैं कि भाई अगर आपका जो SSD है वो गिरेगा तो वो सर्वाइव कर जाएगा। तो अब ये तो हो गया ड्यूरेबिलिटी की बात। तो यार अब ना एक और इम्पॉर्टेंट फैक्टर पे बात करते हैं, प्राइसिंग पे। क्योंकि यार आप कितना भी रीड राइट स्पीड देख लो, ड्यूरेबिलिटी देख लो, बट लास्ट में होता क्या है ना, लास्ट में इंसान ना अपने बजट के हिसाब से ही चीज़ों को डिसाइड करता है। तो हम लोग क्या करेंगे ना, हम लोग करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से ही बात करेंगे। अब होता क्या है ना, अगर आप एक 1 TB का हार्ड डिस्क लेने जाओगे मार्केट में तो वो आपको करीब करीब 3000 रुपये में देखने को मिलेगा। अब वहीं पे अगर आप SSD लेने जाते हो 240 GB का, तो वो भी आपको 3000 रुपये में देखने को मिलेगा। अब आप खुद समझ जाओ कि भाई प्राइसिंग में कितना बड़ा डिफरेंस है। वैसे ना यार अगर आप पहले के टाइम पे जाओगे, थोड़ा पुराने टाइम पे जाओगे, यानी कि कुछ साल पहले जाओगे, तो वहाँ पे ना SSD और महंगी देखने को मिलती थी, बट अब इनके प्राइसेस थोड़ा कम हुए हैं और जो SSD और HDD के बीच में ना जो प्राइसिंग का गैप है वो थोड़ा कम होता हुआ अब हमको देखने को मिल रहा है। तो ये भाई अच्छी ही बात है।
अब इसके बाद ना सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि भाई हमारे लिए क्या सही रहेगा, हमको एक hard disk drive लेनी चाहिए या SSD लेनी चाहिए। तो भाई क्लियर बात तो यही कि आपके पास इनफ मनी है, अगर आप इनफ मनी स्पेंड कर सकते हो तो भाई आप पूरा ना SSD ही ले लो, मतलब 1 TB, मतलब जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आप ले लो। बट अगर आपका बजट थोड़ा टाइट है तो आप क्या कर सकते हो, आप एक 500 GB का hard disk drive ले लो और उसके साथ ही ना 240 GB का आप SSD ले लो। तो आप क्या कर सकते हो ना, आपका विंडोज़ हो गया, फिर आपके एप्लीकेशंस वगैरह हो गए, वो आप SSD में डाल दो, जिससे कि विंडोज़ फास्ट ओपन होगा, फिर आपके एप्लीकेशन वगैरह फास्ट बूट हो जाएंगे, मतलब ओपन हो जाएंगे। तो ये सब चीज़ें हो सकती हैं। तो आप आपके बजट के हिसाब से यहाँ पे चल सकते हो, मतलब टोटली ये चीज़ें ना आपके बजट पे डिपेंड करती हैं। बट हाँ, आपके पास इनफ मनी है तो भाई आप पूरा SSD ही ले सकते हो, नहीं तो भाई आप SSD plus hard disk drive ऐसे भी चल सकते हो। तो यार अब शायद ना आपको चीज़ें काफ़ी हद तक क्लियर हो गई होंगी कि भाई hard disk drive क्या होती है, SSD क्या होती है, फिर दोनों में रीड राइट स्पीड वगैरह क्या मिलती है, फिर ड्यूरेबल कौन सा ज़्यादा होता है और आपके लिए कौन सा ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यार बस फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। बट जाने के पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, क्योंकि चैनल पर हमेशा ऐसे वीडियोस आते रहते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।